गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम अपनी ENGLISH की CLASS में रेफरेंस टाइम 18, 19 और ट्रेसिंग 24 और 25 को देखेंगे। मीन्स पेज नंबर 46, 47, 48 और 49 को। तो देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, क्यू के बारे में हमको जानना है। तो क्यू, ये बड़ा क्यू है और ये छोटा क्यू है। तो क्यू फॉर क्या क्या होता है हमको इसको देखना है। तो क्यू फॉर होता है अ क्विज, और क्यू फॉर क्या होता है अ क्वीन, और क्यू फॉर क्या होता है अ क्वेश्चन मार्क। तो हमको बड़ा क्यू और छोटा क्यू कैसे लिखना है इसके बारे में हम देखते हैं। तो हमको बड़ा क्यू लिखने के लिए क्या करना है, ये फोर लाइन दिए हुए हैं और इस फोर लाइन में हमको एक सर्कल खींचना है फर्स्ट से थर्ड लाइन तक, और फिर एक यहाँ पे लाइन खींच देना है। तो ये बड़ा क्यू बन जाएगा। एक राउंड करना है, फिर यहाँ पे एक ऐसा कर देना, ये हो गया बड़ा क्यू। छोटा क्यू लिखने के लिए हमको एक राउंड करना है, उसके बाद ये ऐसा, ये हो गया हमारा छोटा क्यू। ठीक इसी प्रकार हमको यहाँ ट्रेसिंग 24 में बड़ा क्यू और छोटा क्यू लिखने के लिए, अ, हमको प्रैक्टिस करने के लिए एक पेज दिया हुआ है आपके बुक में, जिसमें हम जाकर बड़ा क्यू और छोटा क्यू लिखने की प्रैक्टिस कर सकती है। उसके बाद आते हैं हम पेज नंबर 48 में रेफरेंस टाइम 19। तो ये है बड़ा डी, ये है छोटा डी। तो डी फॉर क्या होता है, drum, drum, D R U M, drum. और डी फॉर और क्या होता है, doctor, D for D O C T O R, doctor. और डी फॉर होता है donkey, T O N K E Y, donkey. और डी फॉर होता है dog, D O G, dog. तो यहाँ पे देखिए बड़ा, बड़ा डी और छोटा डी लिखने की हमको बताया गया है। तो बड़ा डी लिखने के लिए फोर लाइन जो दी है उसमें पहली लाइन से तीसरी लाइन, लाइन तक एक स्टैंडिंग लाइन खींचेंगे, फिर हाफ कर्व खींच के इसको हम बड़ा डी बना देते हैं। ये देखिए ऐसा। और छोटा डी लिखने के लिए हम पहली लाइन से तीसरी लाइन तक एक स्टैंडिंग लाइन खींचेंगे, फिर सेकंड लाइन से हाफ कर्व कर देंगे। ये हाफ कर्व कर दिया, ये हो गया हमारा स्मॉल डी। ठीक इसी प्रकार यहाँ ट्रेसिंग 25 में हमको बड़ा डी और छोटा डी लिखने की प्रैक्टिस कराने के लिए एक, अ, पेज दिया हुआ है, जिसमें हम बड़े डी और छोटे डी को लिखने की प्रैक्टिस कर सकते हैं। Thank you.